यूपी-बिहार-बंगाल 2024 में कर देगा बड़ा बवाल, यही सबसे बड़ा सवाल। 2024 के लिए ये तीन राज्य यूपी, बिहार, बंगाल, 80 सीटें, 40 सीटें, 42 सीटें, कुल एक सौ बासठ सीटें। और एक सौ बासठ सीटें यानी बहुमत का जो आंकड़ा है दो सौ बहत्तर का, उससे 110 सीटें कम बस। अगर ये तीन राज्य एक हो जाएँ तो ये वो कुव्वत रखते हैं, वो हिम्मत रखते हैं, वो दम रखते हैं ये तीन राज्य कि आधी सरकार अपने आप बनवा सकते हैं। आधी सरकार दो सौ बहत्तर में से 110 कम रहती है इन तीनों राज्यों की सीटों को अगर मिला लें। और आज सुबह मुलाकात होती है नीतीश कुमार की, ममता बनर्जी की और तेजस्वी यादव की। और ममता बनर्जी जो विपक्षी एकता में सबसे बड़ा जो रोड़ा मानी जा रही थी, या ये माना जा रहा था कि ममता बनर्जी ना जाने आएँगी नहीं आएँगी, कांग्रेस के साथ में मिलेंगी बैठेंगी, नहीं होगा नहीं होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, उन सारे सवालों पर ममता बनर्जी ने धक्का लगा दिया और धक्का लगा करके सारे सवालों को गिरा दिया। और ममता बनर्जी ने खुद ऐलान कर दिया। ममता बनर्जी ने कहा कि जो हीरो बने हुए हैं, झूठी वीडियो फैला करके, झूठा प्रचार करके जो हीरो बने हुए हैं, उनको जीरो बनाएंगे। सबसे पहले नीतीश कुमार आज गए बंगाल में, सुबह आज बंगाल में, और शाम होते होते पहुंच गए लखनऊ के अंदर, यूपी में। और यूपी के अंदर जो है वो अखिलेश यादव, अखिलेश यादव ने भी ऐलान कर दिया कि हम सब साथ हैं, पिक्चर बिल्कुल साफ है, ये अखिलेश यादव ने भी कह दिया। तो दोनों नेताओं की ममता बनर्जी ने क्या कहा है वो भी मैं आपको सुनाऊंगा। और उसके बाद में जब पहुंचे हैं अखिलेश यादव के पास में नीतीश कुमार, तो वहां क्या कुछ बातचीत हुई है वो भी मैं आपको सुनाऊंगा। लेकिन जो सबसे बड़ा सुर्खी आज के रहा, हीरो से जीरो बना देंगे, ममता बनर्जी का बयान रहा। शाम होते होते जो है तस्वीर निकल करके सामने आई जब अखिलेश से मुलाकात हुई। सबसे पहले आप सुनिए जरा, नीतीश कुमार, ममता बनर्जी और तेजस्वी यादव जब एक साथ बैठे तो किस तरह से ममता बनर्जी सबसे अलग थलग दिखाई दे रही थी विपक्षी एकता में, लेकिन किस तरह से जो है ममता बनर्जी अपने चिर परिचित अंदाज के अंदर जो है नजर आई और कहा ये लोग जो झूठी वीडियो बना करके अपने आप को हीरो समझ रहे हैं, इनको जीरो बना देंगे। सुनिए।
नहीं, नीतीश जी आई हुई है, तेजस्वी भी साथ में आई हुई है और नीतीश जी का मिनिस्टर भी आई हुई है। हमने खुश है कि हमारा इस इधर में आई हुई है बंगाल में। हम तो नीतीश जी को यही रिक्वेस्ट किया है कि नीतीश जी देखिए, जयप्रकाश जी का जब मूवमेंट हुआ था, आ, बिहार से हुआ था, अगर हम बिहार में और पार्टी मिलके मीटिंग करें, एक पहले घरवा मीटिंग, उसका बाद में तैयार करे, बाद में कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना है, क्या मैनिफेस्टो है, वो सब बाद में बताएँगे। लेकिन पहले एक साथ में एक मैसेज कर देना है कि हम लोग सब एक साथ में है। हमारा तो हम तो पहले से आप लोगों को कह चुका कि हमारा इसमें कोई ऐतराज़ नहीं है। हम चाहते हैं बीजेपी ज़ीरो बन जाए, बहुत बड़ा हीरो बन गया, कोई कुछ नहीं करके मीडिया का सपोर्ट में और नैरेटिव बना के, खाली झूठा बात कह के, फेक वीडियो बना के और फेक बात करके और गुंडा गद्दारी करके, ऐसा नहीं चल सकता है। तो इसी के लिए नीतीश जी सबको साथ बात करेंगे, हम भी बात कर रहे हैं, तो एक साथ में मिल के हम लोग चलेंगे। हमारा कोई पर्सनल ईगो का कोई बात नहीं है, हम कलेक्टिवली एक साथ में काम करने चाहते हैं, यही मैसेज है।
नीतीश कुमार यहाँ से तो ये संदेश लेकर के आए, उसके बाद में लखनऊ पहुँच गए और लखनऊ में भी बड़ी बातचीत हुई और लखनऊ में पहुँच करके नीतीश कुमार ने जो है वो तेजस्वी यादव के साथ में मिलकर के अखिलेश के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर सबसे पहले आप सुनिएगा, मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, अखिलेश यादव क्या कुछ कह रहे हैं वो सुनिए, उसके बाद नीतीश कुमार क्या कह रहे हैं वो सुनिए। और ये तीन राज्य इंपॉर्टेंट क्यों है इस बात को आप समझिए। देखिए, उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसमें या तो बीजेपी है या फिर जो है समाजवादी पार्टी है और उसके साथ में बीएसपी है और कांग्रेस है। लेकिन कांग्रेस का वहाँ पर जनाधार है नहीं। ये उत्तर प्रदेश के अंदर लोकसभा चुनाव की बात करें तो खुद जो है 2019 में रा, राहुल गांधी हार गए थे और बीएसपी जो है वो इस बार किस तरह से कैसे क्या रहेगी तक, तकरीबन तकरीबन तस्वीर साफ है। तो यानी पार्टियों की अगर बात करें तो बीजेपी और समाजवादी पार्टी दो धड़े हैं। अगर बंगाल की बात करें तो वहाँ पर भी यही बात है, ममता बनर्जी और बीजेपी यही दो धड़े हैं। ये दो राज्य ऐसे हैं, यूपी के बिहार के दाएँ और बाएँ, ये दो राज्य ऐसे हैं जहाँ पर बीजेपी वर्सेस दो अलग-अलग पार्टियाँ हैं और वो किसी और के साथ में नहीं है, वो अकेले हैं। जबकि बिहार के अंदर जेडीयू भी है, आरजेडी भी है और कांग्रेस भी है। तो ये जो कांग्रेस ने बिहार के अंदर तो नीतीश कुमार को आगे किया, लेकिन नीतीश कुमार इन दोनों राज्यों से कैसे वहाँ पर गठजोड़ करके दिखाएँगे, बड़ा सवाल यही है। और नीतीश कुमार क्या वाकई कामयाब हो पाएँगे, यह भी सवाल है। और अगर यहाँ पर दाएँ बाएँ दोनों तरह से जो है वो नीतीश कुमार के यहाँ पर हाथ मजबूत हो गए, बिहार में भी बंगाल में भी, तो फिर मान करके चलिए खेला होने में कितने वक्त लगता है। सुनिए जरा लखनऊ में क्या बातचीत हुई है।
लोकतंत्र को बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी की लगातार गलत आर्थिक नीतियों के कारण किसान, गरीब, मजदूर तकलीफ और परेशानी में है, संकट में है। महँगाई चरम सीमा पर है, बेरोजगारी चरम सीमा पर है।
और इस भारतीय जनता पार्टी को हटाने में हम आप लोगों के साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी हटे, देश बचे, उस अभियान में हम लोग आपके साथ हैं।
नहीं, हम लोग तो आए ही हैं इसलिए और ताकि सब लोग ज्यादा से ज्यादा पार्टियों की राय एक हो जाए देश को आगे बढ़ाने के लिए और जो कुछ भी यहाँ शासन कर रहे हैं, कोई काम नहीं हो रहा है, सिर्फ प्रचार प्रसार हो रहा है तो वैसी स्थिति में अधिक से अधिक पार्टियों के साथ बातचीत चल रही है और उसी सिलसिले में आज हम लोग भी बैठ करके बातचीत किए हैं और जैसा इन्होंने कहा, हम लोगों ने तय किया है कि ज्यादा से ज्यादा पार्टियों को देश में हम लोग एकजुट करें और मिल करके सब लोग काम करेंगे ताकि इस देश, यह देश आगे बढ़े और ये बीजेपी से मुक्ति मिले पूरे देश को। और आप समझ रहे हैं देश के इतिहास को बदलने के चक्कर में लोग हैं, तो लोगों को तो जानना चाहिए ना सब चीज को और जो काम हो रहा है, और काम क्या हो रहा है, खाली प्रचार ही ना हो रहा है। तो इसलिए इन सब चीजों को देखते हुए ही सब लोगों से बातचीत पहले से ही हो रही है और आज भी बातचीत हुई है, बड़ी खुशी की बात है। तो अभी हम लोग इतना ही कहेंगे कि हम लोग सब एक साथ मिलकर के अधिक से अधिक पार्टियों को एक साथ मिला करके जो आगे बढ़े और अगला जो चुनाव है उस चुनाव में सब एक साथ मिल करके अगर लड़ेंगे तो बहुत अच्छा फायदा होगा और देश के हित में होगा। तो इसी दृष्टिकोण से बातचीत हो गई जो आपको कहा, हम सब लोग आए हुए हैं तो मिल करके हम लोग सब काम करेंगे, ये बात हो गई है। और हम लोगों का संबंध जो है इस राज्य से उत्तर प्रदेश, क्या समझ रहे हैं आप? जो जो हम लोग बिहार के हैं तो हम लोगों का तो रिश्ता ऐसे ही शुरू से है, एकजुट है, है? और समाजवादी है, बोलिए ना, तो हम लोगों का तो एक ही ना पुराना रिश्ता है, तो इसीलिए हम लोगों का तो खैर है ही और मिलजुल करके तो हम लोग चलेंगे ही, लेकिन पूरे देश के अन्य जगहों के हित में भी हम लोगों ने बातचीत किया है कि अन्य जो पार्टियाँ हैं सबके साथ बात करके और उसको एकजुट करेंगे। यही बात हुई, इसी के लिए आए हैं आप लोगों के साथ और अच्छा हुआ, अच्छी बातचीत हुई है।
यूपी-बिहार-बंगाल का अगर ये साथ 2024 तक रहा तो तस्वीर बदल जाएगी, क्योंकि फिर मान करके चलिए आप यूपी-बिहार-बंगाल में जहाँ पर एक सौ बासठ सीटें हैं, एक सौ बासठ सीटों पर अगर विपक्ष ना करके भी अगर 100 सीटें ले आया बंगाल की, बिहार की और उत्तर प्रदेश की मिलाकर के 100 सीटें यहाँ से ले आया, तो बाकी बची एक सौ बहत्तर सीटें। एक सौ बहत्तर सीटें जो है फिर वो कैसे उनका इंतजाम किया जाएगा, वो फिर सवाल होगा। अब देखिए, कांग्रेस बिल्कुल खत्म कंडीशन में थी अभी भी, तो 50-55 सीटें उसकी अभी भी थी। और कांग्रेस इस बार राहुल गांधी को सजा होगी, क्या होगा क्या नहीं होगा, वो सब कुछ देखते हुए, और कर्नाटक में चुनाव होगा उसके बाद में, तो मान करके चलिए कांग्रेस जो है अपने आप में 100 से सवा सौ सीट कम से कम अगर स्थिति में जो है रहती है, तब भी 100 से सवा सौ सीट कहीं पर नहीं गई। और हो सकता है कि कांग्रेस जो है वो 150 से 200 के बीच का आंकड़ा लिया है। सरकार देखिए बनी बनाई है, सरकार अपने आप में बनी बनाई है। 150 के भी आसपास अगर कांग्रेस रह गई, 100 सीटों के आसपास अगर ये रह गए, 250 सीटें हो गई, 250 सीटें हो गई। और फिर उसके बाद में 25 30 50 सीटें चाहिए, वो सीटें तो फिर अपने आप से आ जाएंगी। वो सीटें फिर आप बात करिए, थोड़ी थोड़ी सीटें जो है वो निकल निकल करके, और दूसरी जो पार्टी हैं वो भी फिर समर्थन कर देंगी। तो कैसे जो है वो तस्वीर निकल रही है और कैसे तस्वीर साफ हो रही है, और ये तस्वीर जो साफ हो रही है, क्या वाकई 2024 में भाजपा को साफ कर पाएगी, या सब कुछ इतना करने के बाद में भी मोदी के सामने कम पड़ जाएगा? सवाल ये। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है घंटी, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसी कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।